हेलो दोस्तों सब्सक्राइब समरीक का मेरे आज की फ्रेश वीडियो में मेरा नाम इंचिवन मरगा शुड़ आप देख रही हो ग्यान दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले किसी भी नॉर्मल वीडियो को आप पावर डिरेक्टर के अट्रोड अप्लिकेशन के अंदर स्लो मोशिन और फास्ट मोशिन के अंदर एडिट कैसे कर सकते हैं जानने के लिए वीडियो को complete देखीगा दिल्कुल भी इस वीडियो को मिस ना करें दोस्त अगर आपको ऐसी interesting वीडियो देखना पसंद दे तो आप मेरी चैनल को subscribe कर सकते हैं साथ में अगर आप बैल लाइक न करेंगे तो आपको मेरी सभी आले वाली वीडियो के नोडिस्केशन मिल जाएगी दोस्तों अगर आपने मेरे को अभी तक Instagram और Twitter के उपर फॉलो नहीं किया तो latest update दिखने के लिए मेरे को Instagram और Twitter के उपर फॉलो कर लीजिए लीग नीचे description के अंदर दिये गए हैं दोस्तों अगर आपको ऐसा effect अपनी वीडियो के अंदर लगाना चाहते हैं जिसमें कोई भी normal वीडियो एकदम से fast motion के अंदर जा लिए या फिर slow motion के अंदर जा लिए अजब हो अपनी गएंदर जा फिर corrosion के अंदरU तो कैसे आप लगा सकते हैं इसके लिए मैं आपके लेकर चलता हूँ पाव डिरेक्ट की Android ऐाफ्लिकेशन के अंदर दोस्तों यहाँ पे मैं आज कह вещ कहलो पाव डिरेक्ट की Android ऐाफ्लिकेशन के अंदर और यहाँ पर मैंने एक नॉर्मल सी क्लिप को ले लिया है जिसके अंदर मैं आपको फास्ट मोशन के अंदर इस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा और स्लो मोशन के अंदर इस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा सबसे पहले हैं पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक नॉर्मल वीडियो है तो दोस्तो जैसे कि आपने देखा बिल्कुल नॉर्मल वीडियो इसके अदर कोई भी fast motion या फिर slow motion नहीं है तो यहां पर अगर आप किसी भी वीडियो के अंदर fast motion और slow motion लगाना चाहते हैं तो आपको जिस भी clip के अंदर किसी वीडियो को slow करना है या फिर fast करना है उसके उपर आपको इस तरीके से click कर लेना है उस clip के उपर उसके बाद edit वाली option के अंदर आपको option मिल जाती है speed की इसके उपर click करेंगे तो यहीं से आप किसी भी वीडियो को fast motion के अंदर play कर सकते हैं या फिर किसी भी वीडियो को आप slow motion के अंदर play कर सकते हैं तो इसको अगर आप बिल्कुल zero कर देंगे मतलब यहां तक इसको अगर आप लेकर आजाएंगे तो आपकी जो speed है वो maximum slow जो इतनी ही यहां पर हो सकती है तो अगर आप यहां पर play करेंगे तो आपकी वीडियो जो है काफी लंबी हो जाएगी जो clip है आपकी वो काफी लंबी हो जाएगी उसके माद यहां पर यह वीडियो बहुती जादा slow चलना आपको देखने को मिल जाएगी अगर आप किसी भी वीडियो को slow motion के अंदर या फिर fast motion के अंदर करते हैं तो आप audio को mute भी कर सकते हैं अगर आप mute नहीं करना चाहते है audio को तो इसको off कर दिजिए तो आपको जो sound है वीडियो के अंदर वो आ जाएगा लेकिन वहुती अजीब sound आएगा तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप audio को जो है हमेशा mute ही रहने दे अगर आप किसी भी वीडियो को fast motion या फिर slow motion के अंदर edit कर रहे है अगर आप किसी भी वीडियो को fast motion के अंदर edit करना चाहते है मतलो अगर आपकी कोई clip है उसको अगर आप fast motion के अंदर edit करना चाहते है तो simply आपको 1x से उपर आपको लेकर चले जाना है जितना आप लेकर जा इसको रखता हूँ तो यहां पर मैं इसको जो है 2X तक लेके जला गया हूँ इसके अंदर भी अगर आप वॉल्यूम को आफ रखेंगे तो यह अच्छा है वरना जो साउंड है वो बहुत ही अजीव आएगा तो आडियो को जो हमें साब म्यूटी रहने दें उसकी बाद यहा अजाद ऑफास्ट करना चाहते हैं तो आप बहुत ही आराम से जो है फास्ट कर सकते हैं 4X तक मैं इसको दोवारा से लेके गया तो अब यहां पिसकी स्पीड देखते हैं कितने ही जादा है तो जैसे कि देख सकते हैं आप स्पीड अप काफी जादा होगी है तो दोस्तों इस तरीके से disable कर दीजे, इसके बाद जो भी sound है आपकी video के अंदर वो आ जाएगा, लेकिन बहुती अजीव आएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, audio जो है बहुत जादा खराब आ रही है, तो इसलिए जो आपको अमेशा mute रखनी चाहिए, दोस्तों इस feature को यूज़ करके आ उनको और भी जादा अच्छे तरीके से आप इस feature के साथ दिखा सकते हैं, अगर आपका इससे लेड़ कोई सवाल है, तो आप मुझे comment box में बता सकते हैं, मैं सभी के comment पढ़ता हूँ और सभी comment के reply भी कर देता हूँ कुछ और जागना चाहते हैं, तो भी आप मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं आप सभी कमेंट पढ़ता हूँ, और सभी comment के reply भी कर देता हूँ, तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो पसंदा है, अगर आपको वीडियो पसंदा तो मुझे like करके बता सकते हैं, और अगर आप करना चाहते हैं सभी इंट्रस्टिंग वीडियो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे सेटूप चैनल को, पैस कीजिए बेल लाइकिन को ताई कि आपकी पास sponsor के मेरे अग लाइने वाले वीडियो रोडिफिकेसन सबसे पहली, और दोस्तों कैसे आपको वीडियो लगी, अगर आपके को सवाल तो हमें जी कमेंट करके बता सकते हैं, मैं दोंगा आपकी कमेंट का रिप्लाइ जल्द जल्द, लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, शेयर चीजिए आपने सब्सक्राइब के साथ, और दोस्तों शोशनी में डियाने उस्क्यूबर मेरे को लाइक और फॉला क आप दूपना भूलिये, लिंक आपको डिस्क्राइब के अंदर में जाएगा,